नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है DINESH KUMAR. दोस्तों एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पर, जहां पर आप ऑनलाइन अर्निंग के बारे में और cryptocurrency की ट्रेडिंग के बारे में सीख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे zebpay एप्लीकेशन के बारे में, जो कि एक bitcoin वॉलेट है और इंडिया का फेमस bitcoin वॉलेट है। इसके बारे में जानेंगे कि आप इसके अंदर अपना वेरिफिकेशन प्रोसेस कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप ये सारी प्रोसेस जानना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि आप कैसे zebpay एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे इसके अंदर मोबाइल वेरीफाइड कर सकते हैं या कैसे जो है इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपनी वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप जैसे ही अपने zebpay एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस होता है। यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में 3 बार मिलेंगी, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से एक स्लाइड मेनू खुलेगा। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर एक बटन है वेरिफिकेशन का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर 4 वेरिफिकेशन कंप्लीट करनी होती है। यहाँ पर सबसे ऊपर देखें आपको यहाँ पर ईमेल दिख रही है, उसके बाद आपको यहाँ पर पैन कार्ड दिखाई दे रहा है, हालांकि ज़्यादा हाईलाइटेड नहीं है। और यहाँ पर आप देखें तो बैंक अकाउंट दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड दिखाई दे रहा है। ये चारों चीज़ें आपको कंप्लीट करनी है। ये चारों चीज़ें आपके पास जो है कंप्लीट होनी चाहिए। आपका ईमेल आपके पास लॉगिन होना चाहिए, आपका पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, पैन कार्ड का फोटो आपके मोबाइल के अंदर पड़ा होना चाहिए और आपका पैन कार्ड का नंबर आपको याद होना चाहिए या आप कहीं किसी कागज पर लिख के रख लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर बैंक की डिटेल फिलअप करनी है, आपका अकाउंट नंबर, आपका IFSC code, आपका ब्रांच कहाँ पर है, ये सारी डिटेल आपके पास लिखी होनी चाहिए। और एक आपकी पासबुक की फ्रंट पेज की फोटो होनी चाहिए आपके पास, जहाँ पर आपका फोटो लगा होता है, या फिर आपके पास जो है एक कैंसल चेक होना चाहिए, वो भी यहाँ पर एक्सेप्ट करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड का फ्रंट और बैक दोनों का फोटो होना चाहिए। और ये सारी चीज़ें आपके मोबाइल के अंदर अवेलेबल होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, उनके जो है फोटो भी आपको अपलोड करने पड़ेंगे। ये सब आपके पास जब कंप्लीट होंगी तो उसके बाद आप सिंपल यहाँ पर कंटिन्यू वेरिफिकेशन पर क्लिक करिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो फर्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डालनी है, तो हम यहाँ पर एक ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। यहाँ पर हमने दोस्तों एक ईमेल आईडी डाली, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट का जो बटन है यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर नीचे एक मैसेज मिलेगा कि आपको एक ईमेल भेजी गई है, ईमेल के अंदर जाकर आप इसको जो है वेरीफाइड करिए। हम यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे और उसके बाद चलेंगे अपनी ईमेल के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमें एक ईमेल आ चुकी है, zebpay की तरफ से ये ईमेल आई है। और यहाँ पर आप देखें click here to verified your email, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपकी ईमेल जो है वो वेरीफाइड हो जाएगी। यहाँ पर आपको एक मैसेज भी देखने को मिल जाएगा, वेरिफिकेशन सक्सेसफुल। अब आप फिर से अपनी वॉलेट के अंदर जाइए।
हम चलते हैं आपको अपनी वॉलेट के अंदर लेकर। वॉलेट में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक मैसेज देखने को मिलेगा अप्रूव्ड का, यानी कि आपकी ईमेल जो है वो अप्रूव्ड हो चुकी है। अब आपको नेक्स्ट पर क्लिक करके नेक्स्ट ऑप्शन पर जाना है। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने पैन कार्ड का ऑप्शन जो है आ जाता है। यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो है सिंपल नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर अपलोडिंग का मैसेज आ रहा है और यहाँ पर अपलोड जो है 100% हो चुका है दोस्तों। और कुछ इस तरह से आपको एक और मैसेज देखने को मिलेगा और इस तरह से आपको जो है फिर एक नेक्स्ट पेज पर लेकर के आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना IFSC code डालना है, यहाँ पर आपको अपना बैंक का नाम डालना है, यहाँ पर आपको ब्रांच का नेम डालना है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नेम डालना है, यानी कि आपकी बैंक में आपका क्या नाम है। और यहाँ पर आपको कैंसल चेक का फोटो अपलोड करना है। और या यहाँ पर आप अपने पासबुक का फ्रंट पेज लगा सकते हैं जहाँ पर आपका फोटो हो और आपका अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा हो। तो ये सारी डिटेल हम एक बार फिर से फिलअप कर लेते हैं। एक डम्मी अकाउंट बना रहे हैं तो डम्मी डिटेल दोस्तों हम यहाँ पर फिर से फिलअप करेंगे। ये सारी डिटेल दोस्तों हमने यहाँ पर फिलअप कर दी है। जहाँ पर चेक का जो है हमें फोटो लगाना था या बैंक की पासबुक का फोटो लगाना था, हमने यहाँ पर डॉलर का सिंबल लगा दिया है यहाँ पर, क्योंकि डम्मी अकाउंट बना रहा है। अब आप इसको थोड़ा ऊपर करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है और यहाँ पर फिर से कंफर्म बैंक अकाउंट का नंबर डालना है। तो ये सारी डिटेल हम यहाँ पर एक बार फिलअप कर लेते हैं। अब ये सारी डिटेल दोस्तों हमने यहाँ पर फिलअप कर दी है। उसके बाद हम यहाँ पर सिंपल नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर अपलोडिंग आपको दिखाई दे रहा है और थोड़ी देर में दोस्तों ये अपलोड हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये आपका बैंक का भी काम जो है कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर डालना है अपना आधार कार्ड। यहाँ पर आप देखें यहाँ पर आपको आधार कार्ड का फ्रंट पेज डालना है और यहाँ पर आपको आधार कार्ड का बैक पेज डालना है और यहाँ पर आपको आधार कार्ड का नंबर, यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है जो कि आधार कार्ड के ऊपर होगा। अगर आपका एड्रेस थोड़ा बड़ा है दोस्तों तो एड्रेस लाइन 2 में भी डाल सकते हैं। कुछ एड्रेस यहाँ पर, आधा एड्रेस यहाँ पर डालिए, आधा यहाँ पर डालिए। यहाँ पर दोस्तों आप अपना सिटी डालिए, यहाँ पर आप अपना स्टेट जो है सिलेक्ट करिए और उसके बाद जो है यहाँ पर आप अपना पिन कोड डालिए। तो ये सारी डिटेल एक बार फिर से हम फिलअप करेंगे। ये सारी डिटेल दोस्तों हमने यहाँ पर फिलअप कर दी है। अब यहाँ पर हम नीचे जाकर के सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक करेंगे थोड़ी देर आपको अपलोडिंग दिखाई देगा और थोड़ी देर में आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं you have successful enter your address detail, ये मैसेज आपको देखने को मिल गया है और यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करिए। जैसे आप ओके पर क्लिक करते हैं दोस्तों उसके बाद आप यहाँ पर ईमेल पे जाइए। जैसे आप ईमेल पे जाएंगे दोस्तों यहाँ पर आपको अप्रूव दिखाई देगा। आप पैन कार्ड पे जाइए, यहाँ पर आपको पेंडिंग दिखाई देगा। आप बैंक पे जाइए, यहाँ पर आपको पेंडिंग दिखाई देगा। तो इसी तरह से दोस्तों ये चारों जगह पर आपको पेंडिंग दिखाई देगा। जहाँ पर अप्रूव आपको दिखाई दे रहा है वो अप्रूव हो चुका है, जहाँ पर पेंडिंग आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों समझ लो वो रिव्यू के अंदर गया है। और जैसे ही इनकी जो टीम होगी दोस्तों वो इसको वेरीफाइड करेगी, उसके बाद जो है आपका ये सारा जो है अप्रूव दिखाई देने लगेगा।
तो ये जैसे आपका अप्रूव हो जाएगा उसके बाद जो है आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, bitcoin बाई और सेल कर सकते हैं। तो इसकी वेरिफिकेशन की प्रोसेस दोस्तों लगभग 3 वर्किंग डे है। 3 वर्किंग डे के अंदर आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। कई बार जो है ये आपको कॉल करके आपकी डिटेल भी पूछ सकते हैं, नहीं तो बहुत बार जो है आपका विदाउट कॉलिंग के भी ये अकाउंट वेरीफाइड कर देते हैं। तो दोस्तों ये थी प्रोसेस कि आप किस तरह से अपना zebpay अकाउंट की वेरिफिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। आने वाले वीडियो के दौरान इससे रिलेटिव और भी जानकारी हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। अगर आपके इससे रिलेटिव कुछ और क्वेश्चन, क्वेरीज या सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम उससे रिलेटिव भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। बस आप बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और यहाँ पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि ऑनलाइन में अर्निंग से रिलेटिव जो अपॉर्चुनिटी हम आपके लिए लेकर आते हैं या cryptocurrency की ट्रेडिंग से रिलेटिव जो अपडेट हम आपके लिए लेकर आते हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको आपकी ईमेल में मिलती रहे और आप किसी बड़ी अपॉर्चुनिटी या अपडेट को मिस ना कर पाएँ और ऑनलाइन में अर्निंग का फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों मिलेंगे फिर अगले वीडियो में किसी अच्छी न्यूज अपडेट या किसी अच्छे प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।